हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज आप सभी को स्टडी करने का एक टाइम टेबल बताएंगे। फ्रेंड्स, आप सभी को पता है कि 16 फरवरी से आपका बोर्ड का एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। फ्रेंड्स, आज आपका 27 जनवरी है। 27 जनवरी से लेकर 15 फरवरी के बीच में टोटल 20 दिन बचा है आपके लिए। इस 20 दिन में यहाँ पे आपको टाइम टेबल बताएंगे। यदि इस टाइम टेबल को फॉलो करते हैं तो आप बोर्ड के एग्ज़ाम में 95 से 97 परसेंटेज ला सकते हैं। तो फ्रेंड्स, चलिए टाइम टेबल को बताते हैं। देखिए फ्रेंड्स, आपको क्या करना है कि फ्रेंड्स देखिए, अब आपने क्या पढ़ा है वो मायने नहीं रखता। अब लास्ट समय में किस टाइम टेबल के हिसाब से पढ़ते हैं वो आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा। देखिए, क्लास टेंथ के लिए जो टाइम टेबल आपको बता रहे हैं, देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हम छः विषय छः विषय का टाइम टेबल बता रहे हैं, ठीक है। इसमें आप सबका हो सकता है कि आप इसकी प्रायोरिटी आप अपने अनुसार रख सकते हैं कि किसी विषय में आपको जो सब्जेक्ट कठिन लगता हो उसकी प्रायोरिटी कैसे रखना है। देखिए फ्रेंड्स, जो यूपी बोर्ड के स्टूडेंट होते हैं, मैक्सिमम स्टूडेंट इंग्लिश में, अंग्रेजी में उनको कठिन लगता है, ठीक है। तो पहले आपको क्या करना है फ्रेंड्स कि सुबह सुबह आप पाँच बजे जग जाएं। पाँच बजे जगने के बाद अब ब्रश करें, फ्रेश हो जाएं। फ्रेश होने के बाद आप पहले कौन सा सब्जेक्ट पढ़ें, अंग्रेजी। पहले क्या करना है कि छः ए एम यानी छः बजे सुबह से लेकर सात बजे एक घंटा आपको बीस दिन तक अंग्रेजी एकदम लगातार एक घंटा पढ़िए। पढ़ने के बाद यदि आपको स्कूल इस समय जा रहे हों तो आप स्कूल जाएं। किसी का स्कूल आठ बजे हो सकता है, नौ बजे हो सकता है, ठीक है। तो अपना अकॉर्डिंग से टाइम टेबल को भी सेट कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स, आप छः बजे से सात बजे तक डेली एक घंटा इंग्लिश पढ़ें, ठीक है। अब अंग्रेजी पढ़ने के बाद फ्रेंड्स क्या करें, आप नाश्ता वास्ता करके अपना स्कूल जा सकते हैं। स्कूल चले जाएं, स्कूल से जब वापस आएंगे तो दो बज जाएगा, ठीक है। अब उसके बाद क्या है फ्रेंड्स कि आप हो सकता है कहीं कोचिंग कर रहे हों तो अपना कोचिंग वोचिंग कर लें। कोचिंग वोचिंग करने के बाद वापस जब कोचिंग से आते हैं तो आप गणित को पहले हल करें, ठीक है। इसको एक घंटा चार पी एम यानी चार बजे शाम से पाँच बजे तक आप क्या करें कि गणित को एक घंटा दें, ठीक है। एक घंटा गणित में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को ही लगाना है, ठीक है। इम्पॉर्टेंट जो प्रीवियस ईयर में बोर्ड के द्वारा एग्ज़ाम कराया जा चुका है उसमें जितने भी प्रश्न पूछे गए उनको अधिक से अधिक आप लगाएं। तो देखिए, आप चार से पाँच बजे तक पढ़ लें। फिर आप क्या करें कि बीच में दस मिनट पंद्रह मिनट या आधा घंटा का रेस्ट ले लें, ठीक है। रेस्ट लेने के बाद आप विज्ञान विषय को उठाएं, ठीक है। विज्ञान में न्यूमेरिकल हुआ, ठीक है। न्यूमेरिकल के साथ साथ जो आपको कुछ याद करना है तो उसे याद करें और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को याद करें। देखिए आप साढ़े पाँच बजे से साढ़े छः बजे तक इस विज्ञान को डेली रूटीन में अपनाएं, ठीक है। तो पाँच तीस से लेकर छः तीस से पढ़ें, छः तीस से फिर आप क्या करें, सामाजिक विज्ञान, ठीक है। सामाजिक विज्ञान का पढ़ना है तो इसके बीच में आप पाँच से दस मिनट रेस्ट ले सकते हैं, ठीक है। तो रेस्ट ले लें, फिर इसके तुरंत बाद आप सामाजिक विज्ञान को पढ़ना स्टार्ट करें, छः तीस से लेकर सात तीस तक एक घंटा इसको भी आप समय दें, ठीक है। अब क्या करेंगे फ्रेंड्स, आपको अब पढ़ना है, ये चार विषय आपने कंप्लीट कर लिया। फिर इसके बाद आप बीच में आधा घंटा का रेस्ट लेके कुछ नाश्ता वास्ता कर लें या आ, खाना वाना खा के फिर इसके बाद आप आठ बजे बैठे पढ़ने के लिए, जिसमें आप हिंदी का सब्जेक्ट उठाएं। हिंदी में आप क्या करें कि एक घंटा डेली हिंदी पढ़ें, ठीक है। हिंदी पढ़ने के बाद फ्रेंड्स क्या करेंगे, फिर आप अगला विषय है, किसी का कला होगा, किसी का कृषि होगा, किसी का संस्कृत हो, जो विषय लिए हो इस पर आप आधा घंटे दें। यदि कोई फ्रेंड्स कला लिया है तो डेली एक चित्र आप बीस दिनों तक बनाएंगे तो बीस चित्र बना लेंगे, ठीक है। और डेली प्रैक्टिस करें तो आप क्या करें कि नौ से लेके आधा घंटा, इसको आप आधा घंटा समय दें, सिर्फ इसको आप क्या करें आधा घंटा ही समय दें। देखिए फ्रेंड्स यहाँ तक आप छः सब्जेक्ट को नौ तीस साढ़े नौ बजे तक कंप्लीट कर लेंगे शाम को। अब देखिए जब छः विषय आप पढ़ चुके हैं तो अब आपको क्या करना है, रिवीजन करना है। देखिए फ्रेंड्स अब आपको रिवीजन करना है। रिवीजन करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। आपने जो छः सब्जेक्ट सुबह से लेके रात को साढ़े नौ बजे तक पढ़े हैं उसका बार बार रिवीजन करना ज़रूरी है। तो आप क्या करें कि नौ तीस साढ़े नौ बजे से लेके ग्यारह बजे डेढ़ घंटा तक इसका क्या करें फ्रेंड्स, रिवीजन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है फ्रेंड्स। यदि आप रिवीजन नहीं करते हैं तो सुबह से लेकर शाम तक क्या पढ़े हैं सब आपके दिमाग से उतर जाएगा। तो आप डेली बाय डेली आप सिर्फ बीस दिनों तक फ्रेंड्स जो हम बता रहे हैं, यदि बीस दिनों तक आप इस टाइम टेबल को फॉलो करते हैं तो आपको हम हंड्रेड परसेंटेज गारंटी देते हैं कि 95 से 97 परसेंटेज लाने से आपको कोई नहीं रोक सकता है। फिर इसके बाद देखिए ग्यारह बजे तक पढ़ लिए हैं, फिर इसके बाद आप क्या करें, गुड नाइट बोलते हुए सो जाएं। और फिर सुबह जब उठेंगे तो फिर इसी टाइम टेबल को फॉलो करें। फ्रेंड्स सिर्फ मेरे कहने से आप 20 दिन तक इस टाइम टेबल को फॉलो कर लें, आप बोर्ड के एग्ज़ाम में टॉप करेंगे, ये मेरी गारंटी है। तो फ्रेंड्स इस टाइम टेबल को आप ज़रूर फॉलो करें, ठीक है। यदि फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।